नमस्कार साथियों, शाला दर्पण से सभी छात्रों को निशुल्क पाठ्य पुस्तक का वितरण करना अनिवार्य है। शाला दर्पण के माध्यम से निशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, साथ में शाला दर्पण से आप निशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण कैसे करेंगे, उससे जुड़ी संपूर्ण प्रक्रिया इस वीडियो में मैं RAM NIWAS MEHRA आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अवश्य देखिएगा। साथ में यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो जब भी मेरी आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और उसका लाभ भी आपको मिलेगा। तो चलिए साथियों, जानते हैं शाला दर्पण के माध्यम से निशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण करने की प्रक्रिया। शाला दर्पण से विद्यार्थियों को निशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण करने के लिए आपको क्या करना है, शाला दर्पण के विद्यालय लॉगिन से अपने विद्यालय को लॉगिन कर लेना है। इस तरह का होम पृष्ठ आपके सामने आएगा। अब आपको यहाँ एक टैब मिलेगी योजनाएं नेम से, तो आपको इस टैब पर क्लिक करना है। जैसे आप इस टैब पर क्लिक करेंगे अन्य सब टैब आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। तो यहाँ आपको एक सब टैब मिलेगी निशुल्क पाठ्य पुस्तक ऑब्लिक कार्य पुस्तिका नेम से, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कई सारे ऑप्शन यहाँ ओपन होकर आ जाएंगे। तो आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया हुआ है स्कूल स्टॉक व विद्यार्थी वितरण प्रविष्टि नेम से, तो आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। अब आपके सामने इस तरह का नवीन पेज ओपन होकर आ जाएगा। आपको वितरण सत्र यहाँ बताया जाएगा। डिस्ट्रीब्यूशन टाइप आपको यहाँ फ्री टेक्स्ट बुक दिखाई देगा, तो आपको यहीं रखना है। उसके बाद आपको यहाँ क्लास ग्रुप सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जिस भी क्लास ग्रुप के निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण आप कर रहे हैं वो क्लास ग्रुप आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर आपको यहाँ ऑप्शन देखने को मिलेगा गो का, तो आपको गो पर क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ जो साथियों आपको बिंदु दिए गए हैं उन सभी बिंदुओं को मैं बारीकी से क्लियर करने वाला हूं। हो सकता है वीडियो लंबा हो जाए, परंतु मैं प्रत्येक बिंदु को आपको बारीकी से समझाऊंगा। यदि आपने इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देख लिया तो आपको निःशुल्क पाठ्य पुस्तक ऑनलाइन वितरण करने में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आएगी, ये मेरा दावा है। तो हम यहाँ देखते हैं, तो दूसरे नंबर पर हमें दिया गया है क्लास। तो यहाँ आप जिस भी क्लास के विद्यार्थियों की निःशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण करना चाहते हैं वो क्लास आपके सामने यहाँ डिस्प्ले की जाएगी। आगे आपको यहाँ सब्जेक्ट लिखा मिलेगा, तो यहाँ सब्जेक्ट का नेम आपको मिल जाएगा। उसके बाद बुक का नेम आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि आप कौन से विषय की पुस्तकें विद्यार्थियों को वितरित कर रहे हैं और बुक का नेम क्या है, उस बुक का नेम आपको यहाँ डिस्प्ले किया जाएगा। अब आपका कार्य प्रारंभ होता है यहाँ से। यहाँ आपको दिया गया है नोडल से वर्तमान सत्र के लिए कुल इशू पुस्तकों की संख्या। इस शैक्षणिक सत्र में आपको नोडल से कितनी पुस्तकें प्राप्त हुई है वो संख्या आपको यहाँ डिस्प्ले की जाएगी।
आपको अपने स्टॉक रजिस्टर से इस संख्या का मिलान करना है। यदि इसमें किसी प्रकार की गलती आपको पाई जाती है तो आपके नोडल से संपर्क करना है, नोडल के द्वारा ही वो सुधार हो पाएगा, आप स्वयं यहाँ सुधार नहीं कर सकते हैं। आगे जो आपको जानकारी यहाँ देखने को मिलेगी, गत वर्ष की शेष अवितरित नई पुस्तकों की संख्या। आपको जो पिछले वर्ष में नवीन पुस्तकें प्राप्त हुई थी उसमें से आपके विद्यालय में कितनी पुस्तकें शेष रह गई थी जिनको आपको आपने विद्यार्थियों को वितरण नहीं किया था, वो संख्या आपको यहाँ डिस्प्ले की जाएगी। तो इसका भी मिलान आप अपने स्टॉक रजिस्टर से कर लीजिएगा कि सही इंफॉर्मेशन आपको यहाँ शो हो रही है या नहीं हो रही है। आगे जो आपको यहाँ देखने को मिलेगा, स्टूडेंट द्वारा गत वर्ष की लौटाई गई पुरानी पुस्तकों की प्रविष्टि। आपने जो पिछले वर्ष विद्यार्थियों को पुस्तकें वितरित की थी उसमें से विद्यार्थी आपको कितनी पुस्तकें लौटाएगा, शाला दर्पण द्वारा ऑटोमेटिकली उनकी संख्या आपको यहाँ बताई जाएगी। आप इसमें चेंजेस नहीं कर सकते हैं, इतनी पुस्तकें आपको लेनी ही लेनी है एनी हाउ कंडीशन। अब आगे जो यहाँ इंफॉर्मेशन दी गई है, गत वर्ष की शेष अवितरित नई पुस्तकों की संख्या जो नोडल को लौटाई गई हो। आपने यदि आपके नोडल को कोई पुस्तकें जो आपके पास बची थी और नई थी उनको लौटाया है और नोडल ने उसकी ऑनलाइन एंट्री की है, तभी आपको यहाँ संख्या दिखाई देगी। और यदि आपको यहाँ संख्या नहीं दिखाई देती है और नोडल को आपने नवीन पुस्तकें लौटाई है तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, अपने नोडल से संपर्क करना है और जो डेटा उन्होंने प्रविष्ट कर रखा है उनमें सुधार करवा लेना है, तब आपको यहाँ पुस्तकों की संख्या दिखाई देगी, अन्यथा आपको यहाँ इस तरह से जीरो जीरो लिखा मिलेगा। अब जो आपके पास पुस्तकें हैं, आपके पास कुल स्टॉक कितना हुआ है, आपको इशू अगर मेरे केस में यहाँ देखते हैं तो मुझे इस सत्र में इशू दो पुस्तकें हुई है इस क्लास में, एक पुस्तक मेरे पास पहले से शेष बची हुई थी और पांच पुस्तकें विद्यार्थियों से मुझे प्राप्त होने वाली थी। तो इन सबको मिलाकर टोटल स्टॉक मेरे पास कितना बन गया है, आठ। तो इस तरह आपको जिस भी कक्षा का आप स्टॉक देखेंगे वो स्टॉक आपको यहाँ दिखाई देगा। अब आपको इस स्टॉक में से ही विद्यार्थियों को वितरण करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। वितरण की प्रविष्टि आपकी यहाँ पर होगी, तो आपको यहाँ सबसे पहले जो संख्यात्मक सूचना दर्ज करनी है, नए पुस्तकों में से वितरित पुस्तकों की संख्या। आपको जो नई पुस्तकें मिली है, मान लो कि नई पुस्तकें कितनी मिली है, दो तो ये है अपने पास और एक पुस्तक मेरे पास पहले से यहाँ पर है, तो कुल पुस्तकें कितनी हो गई, तीन मेरे पास नई पुस्तकें हैं। तो मैं नई पुस्तकों में से विद्यार्थियों को कितनी वितरित कर रहा हूं वो संख्या मैं यहाँ प्रविष्ट कर रहा हूं। इसी तरह आप जो यहाँ आपके पास नई पुस्तक पुस्तकें इस शैक्षणिक सत्र में आई है और पुराने शैक्षणिक सत्र की नई पुस्तकें आपके पास बची हुई है, इन दोनों को आप नई मानेंगे और नई का जो आपके सामने कॉलम दिया गया है उसी में आप इसका वितरण करेंगे। अब आगे जो आपको यहाँ दिया गया है कि आपके पास जो पुरानी पुस्तकें आई है उसमें से आपने कितनी पुस्तकों का वितरण किया है वो संख्या आपको यहाँ बतानी होगी। तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा पुरानी पुस्तकें कितनी है जो हमारे पास आई है, वो पांच पुस्तकें मेरे पास आ रही है, तो मैं यहाँ पांच की एंट्री कर लेता हूँ। इस तरह आप भी अपने विद्यालय का रिकॉर्ड देखेंगे और उसी के अनुसार यहाँ आप एंट्री करेंगे। फिर आपको यहाँ आगे आना है, यहाँ आपको सेव का बटन दिया हुआ है, तो आप चाहे तो एक एक करके डेटा को सेव कर सकते हैं, परंतु आप चाहते हैं कि सभी डेटा को आप एक साथ सेव करें तो आप सारी इंफॉर्मेशन को यहाँ फुलफिल कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है सेव ऑल का, तो आपको सेव ऑल पर क्लिक करना है। और यदि आप एक एक क्लास के डेटा को सेव करना चाहते हैं तो यहाँ आपको सेव का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ डेटा की प्रविष्टि कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ सेव पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का मैसेज डिस्प्ले किया जाएगा, बुक डिस्ट्रीब्यूशन सेव्ड सक्सेसफुली, मतलब जो भी पुस्तकें आपने विद्यार्थियों को शाला दर्पण पर ऑनलाइन वितरण की है उसे शाला दर्पण पर सक्सेसफुली सेव किया जा चुका है। आपके डेटा को शाला दर्पण ने सेव कर लिया है। अब आपको यहाँ क्लोज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ क्लोज पर क्लिक कर लेना है। आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन ओपन होकर आ जाएगी। अब जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था वो एग्जाम्पल मैं आपको फिर से क्लियर कर देता हूँ कि मेरे पास नोडल से दो पुस्तकें मुझे मिली थी, एक पुस्तक मेरे पास पहले से विद्यालय में रखी हुई थी, तो तीन पुस्तकें मेरे पास नहीं थी, मैंने तीनों विद्यार्थियों को वितरण कर दिया है। और पांच पुस्तकें मेरे पास विद्यार्थियों द्वारा लौटाई गई थी, तो पांच पुस्तकें मैंने पुरानी रो में लिखकर उसका वितरण किया है। और सेव पर क्लिक किया तो आप अब यहाँ देख पा रहे होंगे कि मेरे पास स्टॉक कितना था, आठ पुस्तकों का था, तो मैंने आठों का ही वितरण कर दिया है, वो मुझे अब यहाँ दिखाई दे रहा है। शेष पुस्तकों में मुझे यहाँ जीरो लिखा मिल रहा है। इस तरह जिस भी क्लास के डेटा को आप सेव करेंगे उसी अनुसार आपको यहाँ पर पुस्तकें दिखाई देगी कि आपके विद्यालय में कितनी पुस्तकें अभी शेष बची हुई है। तो इस तरह से साथियों आपको शाला दर्पण के माध्यम से मैंने एक कक्षा का वितरण निशुल्क पाठ्य पुस्तक का करके आपको बताया है। इसी प्रक्रिया को फॉलो करते हुए आपको सभी कक्षाओं की निशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण शाला दर्पण पर करना है। उम्मीद करता हूं साथियों वीडियो के माध्यम से जो जानकारी मैंने आपको दी है निश्चित ही वह आपके लिए उपयोगी साबित होगी। और यदि जो जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड करवाई है वो आपको उपयोगी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। साथ में इस वीडियो को हमारे सभी साथियों तक पहुंचाइएगा ताकि वीडियो का लाभ हमारे अन्य साथियों को भी मिल सके। और आपको मुझसे किसी भी प्रकार की तकनीकी सहायता चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं साथियों इसी तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।